एंबुलेंस में महिला के शव के साथ आया व्यक्ति हुआ फरार, शव की शिनाख्त और मौत का कारण पुलिस के लिए बना पहेली। चिड़ावा पिलानी रोड पर ब्राह्मणों की ढाणी के पास से प्राइवेट एंबुलेंस के जरिए चिड़ावा उप जिला अस्पताल लाई गई एक महिला की डेड बॉडी पुलिस के लिए पहेली बन गई है। दरअसल डेड बॉडी के साथ आया युवक रास्ते में ही एंबुलेंस से उतरकर फरार हो गया। अब पुलिस महिला की शिनाख्त के साथ फरार युवक का भी पता लगाने की कवायद में जुटी है। घटनास्थल पिलानी थाना क्षेत्र में होने की वजह से पिलानी पुलिस को सूचना दी गई, जिसके बाद पिलानी थाने की टीम भी मौके पर पहुंची। जानकारी मिली है कि महिला के सिर में किसी चोट की वजह से दो तीन टाके लगे हुए हैं, जो कि ताज़ा चोट के हैं। इसके अलावा शरीर पर भी हल्की चोटों के निशान हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के अनुसार शव को एंबुलेंस में छोड़कर फरार हुए युवक की लोकेशन पुलिस को मिल चुकी है और किसी भी वक्त उसकी गिरफ्तारी हो सकती है। भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा में अव्वल आने वाले विद्यार्थी व लाखों रुपए से भरा बैग लौटाकर ईमानदारी का परिचय देने वाली महिला का हुआ सम्मान। मंडरेला कस्बे में अखिल विश्व गायत्री परिवार के तत्वाधान में भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा पुरस्कार सम्मान समारोह का आयोजन किया गया। अतिथियों द्वारा सर्वप्रथम मां गायत्री के समक्ष दीप प्रज्वलित कर कार्यक्रम का शुभारंभ किया गया। भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले विभिन्न विद्यालयों के प्रतिभाशाली विद्यार्थियों को अतिथियों द्वारा प्रमाण पत्र एवं पुरस्कार तथा साहित्य का सेट प्रदान कर प्रोत्साहित किया गया। साथ ही परीक्षा को सफल बनाने वाले शिक्षकों को भी प्रशस्ति पत्र एवं दुपट्टा पहनाकर सम्मानित किया गया। कार्यक्रम के मुख्य अतिथि मुरारीलाल सोनी ने कहा कि भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा बच्चों को भारतीय संस्कृति के गौरव का बोध कराने एवं नैतिक मूल्यों की स्थापना करने हेतु अत्यंत आवश्यक है। कार्यक्रम की अध्यक्षता कर रहे रमाकांत पोलीवाल ने अपने उद्बोधन में कहा कि विद्यार्थियों को अनुशासित एवं संस्कारवान बनाने में भारतीय संस्कृति ज्ञान परीक्षा की महत्वपूर्ण भूमिका है।